24 बाइ 7 पाताो पाल मत दो आगर ढोकागा क्रें दिवर अड़न nenhum आ जहा रहता हैuins और ले लिए लियेश विस्य स्माइए Pastor में इनकन से का करने देखार है जो बच्झे को गए दक करने है वühren गए स्कार ठीकोडकर के लिए ले जा रहा है रास्ते में बच्चे का इंतिकाल हो गया और वाड़ भाय दूसरों के हवाले बाड़ी करें भागया वासा है डाक्टरों की भी लापरवाई है बबाड़ भाय तो भले आम लापरवाई करा सामने एक पेशन्ट को आद कुछाफर करें ये बच्चे को छोड़के वो पेशन्ट को अटेंड करने के लिए निकल गया ये लोग का बयान है लेकिन ये वाकिए कि जितनी मदमत की जाए कम है हम सेथ खाजा के अफराद खांदान के साथ ताजियत करते हैं उनके साथ घम्मे बराबर के सेजिक है लेकिन ये डाक्टरों को भी चाहिए कि अपना रवियाबत ले पोलिस वालों का हिसाब ऐसा है कमसकम वो मरीजों की मदद के लिए रहनुमाई के लिए आ रहे थे कुछ तो हमदर्दी करना उनके पास भी आल अलवाद है उनके पास अगर ऐसा जल्म करते रहे तो उनका भी अल्ला के अदाब का शिकार होंगे वो लोग पुलिस वाले भी बात करने तैयार नहीं डाक्टरां भी बात करने तैयार नहीं यह डाक्टरों की लापरवाई की वएसे हमेशां तीन सो फीशन है और तीन वेंटि लिटर है कैसा लगाना भूलकर वर्करिव सौब कर रहे हैं के जिफशेद के लिए और पूलिस को रखा गया पुलिस मरीजों की हमदर्दी नहीं करती मरने वालों के हमदर्दी नहीं करती जिस पर जुल्म होता है ना इंसाफ ही होती है जिसके इलाज बरावर ने तौन के साथ पॉलिस को ही मदद नहीं करती है यहाँ वह इस हाला थे परहाल इस वाकर के सिलसिले में नखीब मिलत अस्तो दिनों इससाफ सद्रिय मजली सुर्प के पारलिमें कर दिये नवक्री से और दूसे लोगा हैं उसके तालों से क्या कारवे करना है मली सित्याद मुस्लिमीन इस बच्चे की मासुम बच्चे की जो जान राएगा गई है उसके खिलाफ हम तैखात करेंगे उसके उपर एक्शन लेंगे जो भी खुस्तुर वारे उनको सजा दिल इस सिलसिले में हुकुमत के पास भी इनके दवा खाने की रिपोर्ट पेश करके इनको पर एक्शन लेने की दर्खास करेंगे शुक्रिया यहां लाने के बाद 28 तारीख के दिन यहां के डॉक्रत के पास 300 मरीज तीन सो मरीज पhar узна me'tר सीचन लेंगे पर सेंटर na 1 पर 29 पर कोशिश करें नहीं मिलने के बाद में 29 तरीक के दिन बच्चा अभी प्राइबल में बेज रहा है अभी कोई फ्राइबलम नहीं अनित्स तरीक के सब्सक्रां और 30 तरीक के दिन स्बान देख रहा तो इस वह से सिटी सकंट कराने के लिए जो बेजने के टेम पे बच्चे के वालित के साथ बच्चे को लेके सीटी स्कैन के लिए डागनसिस सेंटर को लेके जा रहे थे उस टेम पे वह वाडबाई सुभाज जो है किसी से पैसे सव रुपे मांगके उनका ऑक्सिजन निकालके कोई दूसरे पेशेंट को लगाया है वो बच्चे को ऑक्सिजन की कमी महसूस हुई डागनसिस सेंटर जाने के टेम पे वो डागनसिस में जो सीटी स्कैन लेते हैं वो लोग कोशिश करें उनके पास कुछ ऑक्सिजन अवैलबल है या नहीं तो वो लोग के पास नहीं मिलने के वज़े से बच्चे का हाट रुख ग विदिन वन वन आवर को जो है तो इनको मॉनिटर करते हम लोग स्पेशली और वो बच्चे के उपर एक्शन लेते बोले हैं लेकिन उस टेम पे जो डॉक्टर्स ड्यूटी डॉक्टर्स हैं उनके नेगलेंस के वज़े से उनका इनका इतना था कि वो लोग बच्चे को को रेस्पांस नहीं दिये लोग उनके पेरेंट्स वगरा जो है वहां पे आके बार-बार कर रहे हमारा बच्चा निला पड़ जा रहा है बच्चा गट हो रहा है तो उस टेम पे वो लोग अपने फोन में मसरूफ रहने के वज़े से ये इंसिडेंट हुआ है और ये लोग बार-बार बोल रहे हैं बच्चा अभी अलाइव है या नहीं तो उसी टेम पे भी जो हम ट्राइब कर रहे हैं 15 मिनिट्स के बात बोलते बलके नेगलेंस करें लास्त वह में पूरा ड्रामा क्रियेट करके लास्त हमें बच्चे को अभी सांस नहीं चल रही है उसका हाट र झाल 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 झाल